Welcome to TATSM Bodh. आज का जो हमारा टॉपिक है वो अर्थ के मोशन से रिलेटेड है, जिसमें कि आप रोटेशन और रेवोल्यूशन पढ़ेंगे। साथ साथ हम देखेंगे कि अर्थ थोड़ी सी जो झुकी हुई है उसके कारण क्या परिवर्तन होते हैं और अगर झुकी ना होती तो क्या होता। तो इन्हीं सब बातों को आइए समझते हैं मैप के माध्यम से। जो यहाँ पर मैंने लिखा है रोटेशन, रोटेशन का मतलब क्या होता है? अर्थ के रोटेशन का मतलब ये है कि अर्थ जो यहाँ पर है वो सीधे अपने ही एक्सिस पे ऐसे घूम रही है, है ना। जैसे आप एक ही साथ ऐसे घूम जाते हो सिर्फ अपने पोजीशन पे ही, है ना। और रेवोल्यूशन का क्या मतलब है? जब आप कोई मान लीजिए ऐसे ग्राउंड का चक्कर लगा रहे हो तो ये हो गया एक रेवोल्यूशन, ठीक है। axial tilt का मतलब क्या हुआ कि अर्थ ऐसा लगता है कि हमें ऐसी होगी, लेकिन एक्चुअल में वो थोड़ी सी ये सीधी एक्सिस से 23 एंड हाफ डिग्री टिल्टेड है, ठीक है। यहाँ से वो 23 एंड हाफ डिग्री है, तो अगर 90 डिग्री यहाँ से आप लेंगे तो 66 एंड हाफ होगा। चलिए ये एंगल वाली बात भी हो गई। अगर अर्थ टिल्टी ना होती तो क्या होता? क्या दिन और रात होते? क्या सीजन होता? दिन और रात तो रोटेशन के कारण होता है, तो इसके टिल्ट से दिन और रात का कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो दिन और रात तो तभी भी होता अगर ये टिल्टेड ना होती। लेकिन ये बात ज़रूर है कि अर्थ पे अलग-अलग जगह पे दिन का टाइम और रात का टाइम थोड़ा वेरिएशन जो अभी होता है वो नहीं होता अगर टिल्टेड ना होती अर्थ, क्योंकि अर्थ जो सनलाइट आता जहाँ पे पड़ रहा है, है ना, ज़रूर दिन और रात बराबर बराबर होते, और जहाँ पे यहाँ पे अगर लाइट पड़ रहा है तो वहीं पे पड़ता है ना। जो अब टिल्टेड होने के कारण क्या हो गया, थोड़ा सा सनलाइट भी थोड़ा सा टिल्टेड पड़ता है ना। खैर वो बात की बात है। जब रेवोल्यूशन होता है अर्थ का एंटी क्लॉकवाइज में, और साथ साथ जब अर्थ टिल्टेड भी है, झुकी हुई है, तो उसके कारण क्या होता है, एक्सपीरियंस हम लोग करते हैं, अलग-अलग सीजन करते हैं, ठीक है। अलग-अलग सीजन में हम लोग मुख्यतः क्या देखते हैं, कम से कम ठंडी और गर्मी का तो अंतर जानते ही है, बीच में बरसात भी आ जाती है, ठीक है। लेकिन अगर और फर्दर क्लासिफिकेशन करेंगे तो ऑटम भी आ जाएगा, स्प्रिंग भी आ जाएगा, है ना। तो हम देखते हैं कि इसके रेवोल्यूशन से क्या-क्या होता है, और अलग-अलग ये जो आप डिग्री पढ़ते हैं ना, लैटिट्यूड्स दिया रहता है, इसका क्या महत्व है। यहाँ पर 23 एंड हाफ नॉर्थ दिया है, यहाँ 66 एंड हाफ नॉर्थ है, यहाँ 23 एंड हाफ साउथ है, यहाँ 66 एंड हाफ साउथ। तो सबसे पहले मैंने ये यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने दिखाया क्या है, इक्वेटर है। इक्वेटर कौन क्या होता है, अर्थ ये जो पूरा बड़ा गोला है, है ना, उस बड़े गोले के ठीक बीचों बीच जो लाइन पार करती है ना उसके सरफेस पे, उसको इक्वेटर बोलते हैं। यानी सबसे बड़ा सर्कल जो अर्थ को इंसर्कल करे, ठीक है, उसको इक्वेटर बोलते हैं। मैंने रेफरेंस के लिए 0 डिग्री लिया, हमने प्रीवियस क्लासेस में भी पढ़ चुके हैं हम लोग ये सब बातें।
तो ऐसा देखा जाता है, सन का साइज यहाँ पे मैंने सिंबॉलिकली स्मॉल लिया है, सन अर्थ से बहुत बड़ा है, लेकिन हम अपने अंडरस्टैंडिंग के लिए सिर्फ इनको छोटा दिखाया गया है। यहाँ पर यहाँ पे दिखाया गया है कि जीरो डिग्री से क्योंकि ऊपर है ये सनलाइट, तो इसका मतलब यह है कि ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, ठीक है, क्योंकि आधे पार्ट से नीचे सदर्न हेमिस्फीयर, आधे पार्ट से ऊपर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। और क्योंकि अर्थ जो है सन के अराउंड चक्कर लगाती है, लेकिन हम अपने एनालिसिस के लिए क्या कर रहे हैं कि सन को एपेरेंट मोशन दे दे रहे हैं, क्योंकि अर्थ को अगर आप रोक के देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि सन फिर उसके अराउंड मूव कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा है कि सन की जो मैक्सिमम ओवरहेड है ना, डायरेक्ट सनलाइट, अब सन रेज की डायरेक्ट लाइट का आपको मतलब मैं समझा देता हूँ कि मान लीजिए यहाँ पर सन है और ये पृथ्वी है, सपोज करना है, तो ये एक डायरेक्ट लाइट कहलाती है और ये स्लांटिंग रेज कहलाती है, क्योंकि ये किसी एंगल पे और ये डायरेक्ट लाइट जाती है, ठीक है। ये सन है और ये अर्थ है। हम लोग यहाँ क्या बात कर रहे हैं कि ये जो है डायरेक्ट लाइट सन की कहाँ तक जाती है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में 23 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ तक। उसी दिन 21 जून पड़ता है जिस दिन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के लिए सबसे बड़ा दिन होता है, जिसको हम लोग समर solstice भी बोलते हैं। हमारे योगा डे भी इसी दिन सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। तो इसलिए इसको और क्या कहते हैं, आपको पता होगा Tropic of Cancer भी इसका नाम है, ठीक है। तो इस लाइन को Tropic of Cancer बोलते हैं। इसका इंपॉर्टेंस आपको पता चला ना कि ये वो लैटिट्यूड है जहां पे सन की लाइट डायरेक्ट नॉर्दर्न हेमिस्फीयर तक जाती है, अगर एपेरेंट मोशन ऑफ सन को कंसिडर करते हैं। सिमिलरली यहां से यहां जो दिखाया गया 23 एंड हाफ साउथ, अगर एपेरेंट मोशन सन का होता है तो मैक्सिमम डायरेक्ट रेज जो सदर्न हेमिस्फीयर में जाता है वो 23 एंड हाफ साउथ तक जाता है। उसके बाद भी सनलाइट इधर जाएगा लेकिन वो स्लांटिंग रेज होगा, एंगल पे थोड़ा थोड़ा होगा ना। तो डायरेक्ट रेज कहाँ से कहाँ तक, तेईस एंड हाफ नॉर्थ से तेईस एंड हाफ साउथ तक के बीच डायरेक्ट सनलाइट जाता है, ये वाला है ना। बाकी सारे रीजन में एंगल पे कोई ना कोई जाएगा। तो इस डिग्री को भी क्या बोलते हैं, Tropic of Capricorn. तो इसका आपको इंपॉर्टेंस मालूम चल गया। अब ये 66 एंड हाफ नॉर्थ क्या है और 66 एंड हाफ साउथ क्या है। जब सन की direct rays 23 and half south पे होती है, यानी सदर्न हेमिस्फीयर में जो सबसे आखिरी पॉइंट है जहां तक डायरेक्ट सनरेज होता है, उस वक्त जो सन की लाइट सबसे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में दूरी पे होगा, जहां तक सनलाइट जाएगी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, उस पॉइंट को 66 एंड हाफ नॉर्थ। उसके बाद वाला ये जितना रोज ये रीजन है वहां पे कोई सनलाइट नहीं मिलेगी, ठीक है। तो इसका नाम बोलते हैं आर्कटिक सर्कल बोलते हैं।
तो आर्कटिक सर्कल का क्या इंपॉर्टेंस है कि अगर सन की डायरेक्ट लाइट 23 एंड हाफ साउथ यानी Tropic of Capricorn पे रहे, उस वक्त जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की हाईएस्ट लिमिट होगी सनलाइट की वो ये होगी, ठीक है। तो इस लाइन को इसलिए आर्कटिक सर्कल जो है इसका इंपॉर्टेंस ये हो गया। इसके बाद वाले जोन में कोई सनलाइट नहीं होगी, ठीक है। सिमिलरली जब अर्थ की डायरेक्ट रेज 23 एंड हाफ नॉर्थ यानी Tropic of Cancer पे होगी, तो जो सन की सबसे आखिरी लाइट सदर्न हेमिस्फीयर में होगी वो यहीं तक जाएगी, 66 एंड हाफ साउथ तक। इसलिए इसका नाम क्या है? इसका नाम है अंटार्कटिक सर्कल, ठीक है। तो आर्कटिक सर्कल का आपको मत पता चल गया, अंटार्कटिक सर्कल का आपको मीनिंग पता चल गया, Tropic of Capricorn मालूम चल गया, Tropic of Cancer मालूम चल गया। अब जिस तरह से 23 एंड हाफ नॉर्थ पर डायरेक्ट सनरेज नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में सबसे आखिरी में होता है तो उसको समर Solstice बोलते हैं, यानी वहाँ के लिए नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के लिए सबसे बड़ा दिन। उसी तरीके से जब 23 एंड हाफ साउथ पे होता है इसका जब डायरेक्ट रेज जो सबसे आखिरी पॉइंट होता है, उसके बाद अर्थ रिट्रैक्ट करता है, यानी सनलाइट इधर आने लगती है फिर। तो इस दिन को वहाँ पर क्या बोलते हैं? विंटर Solstice, ठीक है, जो कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो लोग रहते हैं उत्तरी गोलार्ध में, उनके लिए वो सबसे बड़ी रात होती है, ठीक है, यानी यहाँ सबसे छोटा दिन होता है हमारे लिए, जबकि जो इक्वेटर के नीचे वाले जो देश हैं उनके लिए उस दिन सबसे बड़ा दिन होता है, ठीक है, और वो 22 दिसंबर को आता है। तो कभी-कभी ये डेट भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपसे पूछा जा सकता है, या फिर विंटर Solstice समर Solstice पूछा जा सकता है, या फिर इन दोनों का इंपॉर्टेंस पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आपको अब तक यहाँ तक क्लियर है। अब क्योंकि अर्थ एंटी क्लॉकवाइज मोशन में रोटेट करती है सन के अराउंड ऐसे, तो जब ये यहाँ तक इक्वेटर से यहाँ गई होगी तो फिर क्या होता है, यहाँ से धीरे धीरे इक्वेटर पे आता है ये तीन महीने में। तो बेसिकली ये जो बारह महीने का पोर्शन है उसको अगर चार भाग में आप बांटेंगे तो तीन तीन महीने का ये पोर्शन बढ़ जाएगा आपका। अब इसमें होता क्या है, जब 23 एंड हाफ नॉर्थ सबसे डायरेक्ट सनरेज का आखिरी एक्सटेंशन है, उसके बाद धीरे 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 इक्वेटर पे आती है, यानी जीरो डिग्री पे यहाँ से इस अगले तीन महीने में, तो इसको बोलते हैं इक्विनॉक्स, यानी यहाँ दिन और रात बराबर होते हैं, ठीक है, इक्विनॉक्स इसी को बोलते हैं। और कब होता है? ऑटम में होता है, क्योंकि तेईस सितंबर को आता है, इसलिए ऑटम इक्विनॉक्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये तीन महीने में यहाँ से आया। फिर जब इक्वेटर से सन की रे धीरे धीरे साउथ में जाती है, यानी यहाँ से देखो नॉर्थ में था, फिर धीरे धीरे इक्वेटर के पास आया, फिर धीरे धीरे साउथ में गया तो यहाँ तक पहुँच गया, फिर धीरे धीरे ऊपर में आएगा कहाँ, इक्वेटर के पास। तो फिर ये कब पड़ता है, मार्च 21 को, और उसका नाम है स्प्रिंग इक्विनॉक्स, क्योंकि ये स्प्रिंग सीजन में पड़ता है, तो ये डेट भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये इक्विनॉक्स का मतलब आप समझ गए ना, सिमिलर दिन और रात होता है उस दिन। इक्वेटर पर डायरेक्ट सनरेज, ये जो लाइट यहाँ आ रही है वो लाइट यहाँ पड़ती है डायरेक्ट, ठीक है। तो उस दिन माना जाता है कि इक्वल डे एंड नाइट होता है। अब एक और बात इसमें पूछा जाता है कि जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल है, north pole south pole earth पे कहाँ देखा जाता है? देखिए अगर आप अर्थ ये है तो इस पॉइंट को नॉर्थ पोल बोलते हैं, इस पॉइंट को साउथ पोल बोलते हैं, अगर ये इक्वेटर है तो, ठीक है। तो नॉर्थ पोल पे ऐसा कहा जाता है, कहीं कहीं लिखा रहता है कि छः महीने दिन और छः महीने रात होता है। तो कौन सा छः महीना है जहाँ पर दिन होगा? तो आप देखेंगे कि मार्च 21 के बाद सनलाइट जो है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में एंटर करता है, क्योंकि हम एपरेंट मोशन मान रहे हैं, अर्थ को स्टैटिक करके सन को घुमा रहे हैं उसके अराउंड, तो ऐसा मान रहे हैं कि चलो सन घूम रहा है। तो हो क्या रहा है कि यहाँ पर था मार्च 21 को, ठीक है, धीरे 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 गया, 21 जून को यहाँ पहुँचा और फिर 21 जून से लेके 23 सितंबर तक यहाँ आया, यानी 21 मार्च से जो जर्नी तीन महीने में जून तक पहुँचा, फिर जून से सितंबर तक पहुँचा, तो ये तीन महीना ये वाला है पोर्शन, इस तीन महीने में यहाँ से यहाँ आया, इस तीन महीने में यहाँ से आया, तो ये जो पूरा छः महीने का, क्योंकि ये तीन महीना, ये तीन महीना, ये छः महीना जो है नॉर्थ पोल पे दिन रहता है और ये छः महीना जो नॉर्थ पोल पे रात होता है। सिमिलरली अगर इसको फ्लिप कर देंगे तो जब छः महीना यहाँ पे ये है नॉर्थ पोल, तो यहाँ पर अगर दिन है तो साउथ पोल पे इस छः महीने में रात होगी, जबकि ऑपोजिट इधर होगा, यहाँ पे नॉर्थ पोल पे छः महीने रात होगा तो साउथ पोल पे छः महीने दिन होगा, क्योंकि सन की जो डायरेक्ट रे है वो इक्वेटर से इधर गई हुई है और इधर से इधर आई है, तो इन छः महीनों में ये सनलाइट इक्वेटर के नीचे ही रहता है, ठीक है। डायरेक्ट सनलाइट की बात कर रहे हैं हम लोग। तो इसके कारण हमको क्या क्या पता चल गया कि हमें मालूम चला कि अगर सिर्फ रोटेशन होता, अगर पृथ्वी झुकी ना होती, रिवोल्यूशन होता भी तो सीजन चेंज नहीं होता। तो इसलिए घूमने के साथ साथ अर्थ का झुकना भी जरूरी है, ठीक है, नहीं तो ये सब इलाकों में सनलाइट जाता ही नहीं, तो सीजन में अंतर नहीं पड़ता ज़्यादा, तो इसलिए ये दोनों जरूरी है। फिर रोटेशन का आपको मालूम चल गया कि एक्सिस पे अपने ही ऐसे घूम रहा है, है ना, तो उसको एक्स ये बोलते हैं इक्वेटर, सॉरी उसको रोटेशन बोलते हैं। axial tilt का मतलब यहाँ से यहाँ ऐसे टिल्टेड है, है ना, झुकाव को बोलते हैं axial tilt. फिर आपने देखा कि अलग-अलग पोजीशन पे अलग-अलग लैटिट्यूड्स का क्या महत्व है, twenty three and half north, sixty six and half north का क्या है, Tropic of Cancer वो पॉइंट लैटिट्यूड होता है जहाँ पे सन की एपरेंट लाइट डायरेक्ट वहाँ तक जाती है, और उस दिन समर Solstice होता है कहाँ, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। Similarly twenty three and half southern hemisphere में उस दिन सबसे बड़ी दिन होता है और हमारे लिए सबसे बड़ी रात होती है। उस दिन विंटर Solstice होता है, उस दिन बाईस दिसंबर होता है। फिर उसको नाम क्या देते हैं, Tropic of Capricorn. सिमिलरली जब Tropic of Capricorn पे डायरेक्ट लाइट होती है तो जो मैक्सिमम एक्सटेंट तक नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जहाँ तक लाइट जाती है उसको आर्कटिक सर्कल बोलते हैं। और सिमिलर जब यहाँ पे है 23 एंड हाफ नॉर्थ पे डायरेक्ट लाइट, तो मैक्सिमम एक्सटेंट जहाँ सदर्न हेमिस्फीयर में जाता है उसको अंटार्कटिक सर्कल कहते हैं। छः महीने इस वाले पोर्शन में नॉर्थ पोल पे दिन होगा कंटिन्यूअस और इस पोर्शन में रात होगा। सिमिलरली साउथ पोल पे इस छः महीने दिन होगा, इस छः महीने रात होगा। ये दोनों ऐसे पोजीशन है जहाँ पे सन की डायरेक्ट लाइट इक्वेटर पे पड़ती है, इसलिए उसको इक्विनॉक्स बोलते हैं, जहाँ दिन और रात बराबर होता है। और जब स्प्रिंग में हो तो स्प्रिंग इक्विनॉक्स और ऑटम में हो तो ऑटम इक्विनॉक्स। I hope कि आपको ये बातें समझ में आई होगी। Thank you.